दोस्तों, यहाँ जहाँ कोविड 19 के समय पे सारी कंपनियाँ डूबे चली जा रही थी, स्टॉक के दाम ज़मीन पर चले आए, कई गुना, चार गुना, तीन गुना, पाँच गुना, कई गुना गिरते चले गए। इस बीच में कंपनियाँ अपने लॉस को रिकवर करने के लिए या फिर अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को फैलाने के लिए या नए काम के लिए या फिर अपने बकाया को चुकाने के लिए नए नए IPO लेकर आ रहे हैं मार्केट में। तो आपको यहाँ पर मैं बताने जा रहा हूँ कि Angel Broking जो कि एक खुद ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ा इंडिया का एक नंबर वन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, ये भी अपना एक IPO लेकर आ रहे हैं। मैं आपको दो मिनट में पूरी डिटेल को शॉर्ट में समराइज करके बताने जा रहा हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सिर्फ दो मिनट लगेगा आपका। Angel Broking IPO का फुल डिटेल दो मिनट में मैं बताने जा रहा हूं, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे, ताकि जब भी ये IPO आएगा तो सारी डिटेल उससे पहले एक दिन पहले मैं आप लोग को अपडेट कर लूँगा, आप लोग देख लीजिएगा। बात करें Angel Broking की, तो Angel Broking number one service provider है India का। आप सबके लिए ये खबर इंपॉर्टेंट इसलिए है कि IPO लाने का मतलब investors के लिए कमाई करने का मौका, और कंपनी के स्टॉक पे जितना ज़्यादा से ज़्यादा investors की नज़र पड़ेगी उतना ही आपको भी ज़्यादा फायदा मिलेगा। लेकिन अगर आप इस IPO में इन्वेस्ट करते हैं तो इस वीडियो में अंत तक देखने के बाद आप सही डिसीजन लेने पर पहुंच जाएंगे। अब बात करते हैं Angel Broking के कुछ चीज़ों के बारे में। यहाँ आपको मैं बता दूं कि Angel Broking का जो एनुअल मेंटेनेंस चार्ज है पहले साल फ्री रहता है। मिनिमम ब्रोकरिंग चार्ज जीरो पैसे फ्लैट ट्वेंटी परसेंट डिलीवरी में होता है। और यही नहीं, इसके साथ आपको मिलेगा स्पेशल रोबो ऑर्डर की फैसिलिटी। तो देर ना करिए, अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट नहीं खोला है तो description में जाकर लिंक पर क्लिक करके आप खुद से पाँच मिनट में अपना डीमैट अकाउंट खुद से खोल सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कंपनी के बारे में डिटेल जानते हैं। इकतीस जुलाई 2018 के C R I S I L report के मुताबिक Angel Broking number of client on N S E के हिसाब से India का one of the largest independent full service brokerage firm है। Angel Broking technology driven brokerage firm है जिसकी स्ट्रेंथ और सर्विसेज काफ़ी डाइवर्सिफाई है। एंजल का बिजनेस एरिया ये है: number one broking and advisory, number two margin trading facility, number three investor education, number four distribution, number five loan against shares, number six research services. आपको जानकर हैरानी होगी कि Angel Broking ने हर महीने एवरी मंथ एक लाख से ज़्यादा डीमैट अकाउंट ओपन किए हैं देश भर में। देश के नए और यंग इन्वेस्टर्स एंजल को चूज करते हैं ताकि उनको बेस्ट एरर फ्री यानी कि बिना किसी तकलीफों वाला एडवाइजर मिले जिसे वो प्रॉफिट कमा सके, अपने पैसे को सेफ मोड में रख सकें। अब बात करते हैं इसके IPO डिटेल को आने की तारीख के बारे में। तो इसका जो इशू डेट है, जो IPO का तारीख है, जो जिस दिन ये इशू होगा वो है 9 सितंबर। 9 सितंबर को इशू होगा। 600 करोड़ का IPO ये लेकर आ रहे हैं Angel Broking. इसके book running lead managers ICICI section और एडलवाइज फाइनेंस और SBI cap ये हैं। लॉट साइज जो कि डिक्लेयर नहीं है अभी और लॉट साइज का प्राइस अभी डिक्लेयर नहीं है, इसको जानने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर रखिए ताकि आप इस पर बने रहें और जैसी ही डिटेल आएगी मैं आपको एक दिन पहले ज़रूर बता दूंगा ताकि आप प्लान कर सकें। आइए अब जानते हैं कंपनी के प्रमोटर्स कौन हैं। कंपनी के प्रमोटर हैं Dinesh D Thakkar, Alok D Thakkar and Sunita A Miglani, ये सभी इस कंपनी के प्रमोटर्स हैं। तो आइए एक नज़र डाल लेते हैं कंपनी के फाइनेंशियल पोजीशन पर भी। कंपनी का जो टोटल एसेट्स था सन 2016 में मार्च की बात करें तो 9,288, उसके बाद ये अब बढ़कर 19,206 हो गया है, यानी 10,000 का डिफरेंस है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। लेकिन अगर हम बात करें इसके रेवेन्यू के बारे में तो अगर सन 2016 में इसका रेवेन्यू 3813 था तो अब वो घटकर 1978 हो गया है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। लेकिन इनका टैक्स जो था दो सौ चौवन था 31 मार्च 2016 को और अब 255 है। तो यानी ये मिलियंस में है। तो आपको इस बात को समझना पड़ेगा कि एसेट तो इनका काफ़ी अच्छा बढ़ा है बट इनका रेवेन्यू कम हुआ है। तो कोविड नाइन्टीन के चलते रेवेन्यू कम हुआ होगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर हम आ, हर साल को अगर कंपेयर करके देखते हैं तो कोविड नाइन्टीन मार्च में ही आया था। तो अब मार्च से फिर से एक बार मैं अब शॉर्ट में आपको समराइज़ कर देता हूँ कि सन 2016 में जो इनका रेवेन्यू था वो 3813 था और मार्च 2017 में 4714 था, यानी कि बढ़ा था। और 31 मार्च 2018 को 7522 था, जो कि बढ़ा था। मगर 2019 की बात करें तो 1978 रह गया। क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गई। सो फ्रेंड्स, सितंबर 9 को यानी 9 सितंबर तक वेट करिए और हमारे चैनल के साथ बने रहिए angel broking IPO से रिलेटेड खबर पाने के लिए। इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। कमेंट्स में जरूर बताइएगा ये कंपनी आपको कैसी लगती है, इस कंपनी में क्या कमी है, क्या आप इन्वेस्टमेंट इसमें करना चाहेंगे इसके IPO में या फिर नहीं। मैं आपकी राय जानना जरूर चाहूँगा।